Welcome back guys to all about crypto. So आज एक कॉमन क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। shiba inu इन्वेस्टर्स के माइंड में हमेशा ये एक क्वेश्चन रहता है कि कब shiba inu एक रुपया पहुंचेगा। यानी कुछ लोग टारगेट लेते हैं कि पॉइंट जीरो वन डॉलर पहुंच जाए, यानी वन सेंट पहुंच जाए, या फिर जो इंडियन इन्वेस्टर है उनका माइंडसेट है कि बस एक रुपया पहुंच जाए, क्योंकि अगर एक रुपया पहुंच जाएगा shiba inu तो बहुत बड़ा इंपैक्ट क्रिएट हो जाएगा, पॉजिटिव इंपैक्ट उनकी लाइफ पे, अगर ऐसा पॉसिबल हो। पहले हम उसको हम जानेंगे अभी वीडियो में कि पॉसिबल है भी या नहीं है, लेकिन अगर उसको एक बार इमेजिन करके देखें कि मान लो कि shiba inu एक रुपया पहुंच गया तो कम से कम नहीं तो एक लाख नए करोड़पति जरूर जनरेट हो जाएंगे इंडिया में फॉर श्योर, और लाखों परिवारों की पूरी फाइनेंशियल डायनामिक्स ही चेंज हो जाएगी जिन्होंने shiba inu बल्क में बाई कर रखा है। अब सवाल आता है कि सबने एक रुपए का टारगेट ले क्यों रखा है, क्योंकि यही है जो प्रमोशन में दिखाया जा रहा है। मोस्टली तो क्लिक बेट के केस में होता है कि जहाँ पे दे राइट it कि लाइक पॉइंट वन डॉलर पहुंच गया या फिर पॉइंट जीरो वन डॉलर पहुंच गया, उसके थंबनेल पे लिखा होगा और आप वहाँ पे देखते हो, फिर जब वीडियो देखते हो आपको उसमें कुछ नहीं निकलता, लास्ट में आपकी गालियां निकलती हुई, I am quite sure. लेकिन कई सारे बड़े यूट्यूबर्स भी हैं जो एक्चुअली एक रुपए का टारगेट दे रहे हैं shiba inu का, वो भी दिसंबर 2021 तक। इस तरह के वो वीडियोस बना के डाल रहे हैं। तो एक बार इसको प्रैक्टिकली एनालाइज करके देख लेते हैं फैक्ट बाय फैक्ट कि क्या ये पॉसिबिलिटी है कि shiba inu दिसंबर 2021 तक या इवन दिसंबर 2022 या 23 तक भी लेते हैं कि क्या ये पॉसिबिलिटी है कि shiba inu एक रुपया हिट कर पाएगा। तो मैं आपके सामने कुछ फैक्ट रखूंगा और आंसर आपको खुद ब खुद मिल जाएगा कि ये क्या ये पॉसिबल है एक रुपया पहुंचना इसका या नहीं। At the time of recording the video जो shiba inu ट्रेड कर रहा है वो पॉइंट फोर जीरो थ्री डॉलर पे ट्रेड कर रहा है करंट में, और करंट में अगर इसकी सर्कुलेटिंग सप्लाई की बात करें तो three ninety four point seven nine six billion इसकी करंट में सर्कुलेटिंग सप्लाई है। अब ये दो चीज आप माइंड में रखना, पॉइंट के बाद चार जीरो तीन डॉलर पर भी ट्रेड कर रहा है और three ninety four point seven nine six billion इसकी सर्कुलेटिंग सप्लाई है। तो मान लो कि अगर करंट सर्कुलेटिंग सप्लाई के साथ ये एक रुपया पहुंच जाता है तो इसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन हो जाएगी 394 ट्रिलियन रुपीस। तो उसे डॉलर में कन्वर्ट करने के लिए यूएसडीटी का जो ऑन एन एवरेज प्राइस है 75 रुपीस, उसको कंसीडर कर लेते हैं। तो अगर आप 394 ट्रिलियन को डिवाइड करोगे 75 से तो करीब करीब आपका जो फिगर आएगा वो आएगा 5.2 ट्रिलियन, यानी 5.2 ट्रिलियन डॉलर की इसकी टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन हो जाएगी। अब दो इंटरेस्टिंग फैक्ट उसके साथ कंपेयर कर लो। जो टोटल क्रिप्टो की मार्केट कैपिटलाइजेशन है ना, टोटल जो इंडस्ट्री है वो दो ट्रिलियन एंड समथिंग की है, यानी पूरे सारे कॉइन मिला दो तो वो दो, दो ट्रिलियन के आसपास बैठते हैं। और वहीं इसे एक रुपया पहुंचने के लिए कितना मार्केट कैपिटलाइजेशन चाहिए, 5.2 ट्रिलियन डॉलर का। अगर बिटकॉइन की बात करें जिसका सबसे ज्यादा डोमिनेंस है, यानी 50% से ज्यादा डोमिनेंस है मार्केट में बिटकॉइन का, और उसकी भी अगर मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें तो कुछ टाइम पहले ही 1 ट्रिलियन को दोबारा टच की, यानी एक बार पहले टच कर चुकी है, लेकिन उसके बाद डाउन चली गई थी और 1 ट्रिलियन अभी दोबारा से टच की है। तो आपको किसी भी एंगल से, यानी सोते बैठते उठते जागते कहीं भी ऐसा लग रहा है होशो हवास या फिर बेहोशी में भी कि ये एक रुपया पहुंच पाएगा, it is not possible. Current circulating supply के साथ it is completely impossible task to happen. ऐसा नहीं हो सकता, एक रुपया इतनी सर्कुलेटिंग सप्लाई के साथ तो नहीं पहुंच सकता। अब दूसरा सिनेरियो माइंड में आता है, चलो ठीक है मान लिया कि इतनी करंट सर्कुलेटिंग जो सप्लाई है 394 ट्रिलियन उसके साथ तो पॉसिबल नहीं है कि ये एक रुपया पहुंच पाए। लेकिन अगर सप्लाई रिड्यूस हो जाए तो तो पॉसिबिलिटी हो सकती है ना, तो तो ये एक रुपया पहुंच सकता है ना, तो उसको भी एक बार एनालाइज कर लेते हैं। तो अगर सप्लाई कम होगी तो ऑब्वियसली बर्न होगा, तभी जाके सप्लाई कम होगी। अगर रिसेंट बर्न की बात करें, यानी जो आने वाला है सिबोसीज की वजह से जो बर्न होने वाला है shiba inu, अगर उसकी बात कर लें तो अगर आइडियल केस लेते हैं कि मान लो सारे सिबोसीज बिक जाते हैं, दस हजार के दस हजार सिबोसीज बिक जाते हैं और दस हजार के दस हजार सिबोसीज का नाम भी चेंज हो जाता है, तो हर सिबोसीज का नाम चेंज करने के लिए सौ डॉलर के बराबर shiba inu की फीस लगेगी, यानी सौ डॉलर के बराबर shiba inu देने पड़ेंगे उन लोगों को जो उसके नाम को चेंज कर रहे हैं। तो कुल मिलाकर अगर टोटल देखें तो एक मिलियन डॉलर के बराबर shiba inu बर्न होंगे। तो अगर करंट प्राइस ले लें, इनकेस अगर प्राइस बढ़ेगा तो क्वांटिटी और भी घट जाएगी, लेकिन अगर करंट प्राइस यानी पॉइंट फोर जीरो थ्री पर अगर देखें तो करंट प्राइस पे अगर एक मिलियन डॉलर में कितने shiba inu आएंगे तो वो आएंगे thirty three billion, तैंतीस बिलियन shiba inu बर्न हो जाएंगे अगर ये सिबोसीज का इवेंट सुपर सक्सेसफुल रहता है, हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ, यानी एकदम आइडियल रिजल्ट मिलते हैं, उस केस में भी तैंतीस बिलियन shiba inu बर्न होंगे। वहीं अगर कंपेयर करें कि तैंतीस बिलियन 394 ट्रिलियन का कितना हिस्सा है, तो पॉइंट जीरो जीरो एट परसेंट हिस्सा होगा जो उसका बर्न होगा, यानी प्रैक्टिकली देखें तो ना के बराबर है। यानी जो अपकमिंग बर्न होने वाला है, अगर ऐसे 125 बर्न होंगे तब जाके एक परसेंट सप्लाई घट पाएगी shiba inu की। अब एक और प्रैक्टिकल सिनेरियो माइंड में रख के देखते हैं कि कई बार ऐसा हुआ है कि कम्युनिटी ड्रिवन इवेंट चलाए गए जिसमें वॉलंटरली बर्न किया गया shiba inu को, यानी उन्होंने कैंपेन चलाया कि ज्यादा से ज्यादा आप अपना shiba inu बर्न करें, मतलब वॉलंटरी बेसिस पे। तो बहुत सारे लोगों ने shiba inu बर्न भी किया था वॉलंटरी बेसिस पे। अगर ऐसा भी होता है तब भी उसका कोई बहुत बड़ा मेजर इफेक्ट नहीं होगा, ये आप माइंड में जरूर रखें। और अगर इनकेस फ्यूचर में कोई बड़े बर्न हो सकते हैं तो पॉसिबिलिटी सिर्फ है शिबा स्वैप की वजह से। अगर शिबा स्वैप सुपर सक्सेसफुल हो जाता है और उसका उससे जो रेवेन्यू जनरेट होता है ट्रेडिंग फीस में वो बहुत ज्यादा जनरेट होने लगता है और उससे बाय एंड बर्न होने लगता है, यानी उससे shiba inu बाई किया जाए और देन बर्न किया जाए तो एक पॉसिबिलिटी है। लेकिन करंट में अगर शिबा स्वैप की कंडीशन देखें तो ऑन एन एवरेज छत्तीस मिलियन डॉलर की ट्रेडिंग वॉल्यूम है शिबा स्वैप पे एक दिन में, and obviously there is a room to grow, but अभी करंट की कंडीशन देखी जाए तो इतना लुक्रेटिव नहीं है शिबा स्वैप का रेवेन्यू। तो कुल मिला के दो बातें तो हमें समझ में आ गई। पहली बात तो ये समझ में आ गई कि इट इज इम्पॉसिबल कि करंट सर्कुलेटिंग सप्लाई के साथ एक रुपया नहीं पहुंच सकता। दूसरी अगर बात करें बर्न की, तो बर्न कोई बहुत ज्यादा हैवी बर्न नहीं है। I know burn हो रहा है, उसका इंपैक्ट पड़ेगा, ऑलरेडी उसकी वजह से रैली हो चुकी है, लेकिन उसका कोई बहुत मेजर इफेक्ट पड़ेगा ऐसा नहीं है, क्योंकि उसकी सप्लाई का मात्र पॉइंट जीरो जीरो एट परसेंट हिस्सा बर्न होगा। तो फिर shiba inu का रियलिस्टिक टारगेट क्या रहेगा, मतलब shiba inu कितना ग्रो कर सकता है, कितने का टारगेट हम ले सकते हैं प्रैक्टिकली। तो उसके लिए कंसीडर कर लेते हैं, जैसा शिबा का टाइटल है द डॉज कॉइन किलर, यानी ये डॉज कॉइन को पीछे छोड़ देगा एक दिन, ऐसा उन्होंने इस इंथुजियाज्म के साथ ये क्रिएट किया गया। तो मान लो कि अगर ऐसा हो भी जाता है कि मान लो ये डॉज कॉइन को पीछे भी छोड़ देता है, तो डॉज कॉइन के अगर करंट मार्केट कैप की बात करें तो अट्ठाईस दशमलव नौ।
बिलियन डॉलर है, ऑन एन एवरेज तीस बिलियन डॉलर ले लेते हैं, कंसीडर कर लेते हैं कि तीस बिलियन डॉलर है। और मान लो ये डॉज कॉइन को पीछे भी छोड़ देता है, तो अभी अगर इसकी करंट मार्केट कैप देखी जाए तो डॉज कॉइन की मार्केट इससे तीन गुनी है, यानी ये तीन गुना ग्रो कर जाएगा अगर ये डॉज कॉइन को पीछे छोड़ दे। लेकिन आप उससे ज्यादा अगर एक्सपेक्ट करोगे तो आप बहुत ही इंप्रैक्टिकल टारगेट ले रहे हो करंट सर्कुलेटिंग सप्लाई के साथ। यानी अगर सब कुछ सही चलता है, एवरीथिंग गोज वेल, तो यहां से तीन गुना और ग्रो होने के चांसेस हैं shiba inu के। ऑल्सो कीप इन माइंड, क्योंकि ये कम्युनिटी ड्रिवन कॉइन है, तो कम्युनिटी ड्रिवन कॉइन में कम्युनिटी की पावर भी मैटर करती है। अगर कोई इन्फ्लुएंसर इसमें ऐड हो जाता है, मान लो अभी एलोन मस्क की ट्वीट कर दे कुछ, या फिर कोई बड़ा इन्फ्लुएंसर इसमें आ जाता है, तो डायनामिक्स पूरी तरह से चेंज हो जाएगी, यानी उससे भी आगे जा सकता है, डॉज कॉइन से भी आगे जाके ग्रो कर सकता है। लेकिन कंसीडर कर लो, मानो डॉज कॉइन के डबल भी चला गया, यानी वो 60 बिलियन मार्केट कैप में भी चला गया, तब भी यहाँ से छह गुना ही ग्रो कर पाएगा। तो जो आपके इंप्रैक्टिकल टारगेट है उनको आपको रिवाइज करने की जरूर जरूरत है। अनदर थिंग जो आपको माइंड में रखनी है कि ये जो भी एनालिसिस है वो 394 ट्रिलियन इसकी जो करंट सर्कुलेटिंग सप्लाई है, अगर इनकेस कुछ ऐसा होता है कि इन फ्यूचर कुछ बड़ा मेजर होता है जिसकी वजह से सप्लाई ज्यादा घट जाती है, तो ये सारे प्रैक्टिकल सिनेरियो इस पर अप्लाई नहीं होंगे, क्योंकि सप्लाई अगर घटेगी तो फिर आगे बहुत ग्रो करने के चांसेस होंगे। लेकिन अगर करंट में देखें, अगर इसे पॉइंट जीरो वन डॉलर अभी पहुंचना हो तो लगभग 99% तक सप्लाई बर्न होनी होगी, तब जाके ऐसा पॉसिबल हो पाएगा अगर करंट मार्केट कैप की कंडीशन में देखें। कुल मिला के ये सब समझाने का जो इंटेंशन है वो ये है कि अगर आप कहीं पे क्लिक बेट देखते हो, अनरियलिस्टिक टारगेट दिए होते हैं, then please don't fall for it. आप खुद भी जानते हो कि ऐसा इतनी जल्दी पॉसिबल नहीं है। दूसरा रीजन जिसकी तरफ मैं इंडिकेट करना चाह रहा हूं वो ये है कि जब ये सिबोसी वाला इवेंट हो या सिबोसी सेल हो तो आप प्लीज कंसर्न रहें, थोड़े से कॉशियस रहें, क्योंकि ये ऑलरेडी बहुत ज्यादा आउटग्रो कर गया है और अगर उसका जो इंपैक्ट पड़ेगा, अगर वो 100% आइडियल रिजल्ट आते भी हैं तो उसके बाद मात्र point zero zero eight percent supply उसकी बर्न होगी, तो उस केस में मेजर करेक्शन हो जाने के भी चांसेस हैं। तो मैं फड नहीं कर रहा हूं, मैं निगेटिविटी नहीं क्रिएट कर रहा हूं, I am just trying to make you think practically. And also nobody is hundred percent accurate in crypto market, ये भी आप अपने माइंड में रखें। यानी ये जो मेरा ओपिनियन है, जो मेरा एनालिसिस है, नो वेयर इट इज सेड कि ये 100% ऐसा ही होगा, लेकिन प्रैक्टिकली जो फैक्ट हमें दिख रहे हैं, अभी करंट फैक्ट जो बता रहे हैं, वो थोड़ा सा कंसर्न दिख रहा है। सो आप थोड़ा सा कॉशियस रहना अगर आपने हैवी पोजीशन बना रखी है shiba inu में तो। तो गाइस अगर जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इसी तरह सपोर्ट करते रहें, क्योंकि 80% से ज़्यादा व्यूअर्स जो वीडियोस देखते हैं उन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है। So please do consider to subscribe it and thanks for watching the video.